यह देखो आपने आपको क्राफ्ट बुक में ना दिख रहे हैं ना वन ट्री जिसमें ट्री में अपनोंने डॉट्स लगाए थे सेकेंड क्रेकर्स बनाना है एंड थर्ड थर्ड बॉटरफ्लाइ जिसमें कलर्स पेपर्स लगाए थे एंड फॉर्थ आइस क्रीम इसमें अपनोंने आइस क्रीम किसके हल्प से बनाई थी कॉचन के हल्प से अब फिफ्ट नमबर पर आपको दिख रहा होगा बन ब्रैड ओके स्वाजपन ब्रेड वाली जो है आट करेंगे है ना ओके सो ओपन यूरा पेज नमबर फॉर्टीन आड फिफ्टीन पे तो अपने को इंस्ट्रॉक्शन दिये गए हैं उसके कोडिंग लिए अपने को फिफ्टीन पे फॉलो करते हुए आट करना हैं ओके सी हाव टू डू इट यह कैसे बनाना है टिया डिफ्रेंट कलर्ड पे पेपर्स इंटू स्मॉल पीसेस केफुली दैट मींस फिर्सली अपने को डिफ्रेंट पेपर लेना हैं से चिल्रन डिफ्रेंट कलर के पेपर है ना रैड यलो पिंक जो भी आपके इच्छा है डिफ्रेंट कलर के पेपर्स लिए उनकी स्मॉ small pieces करना है क्या करना है Small pieces देखो keywords पर Caesar की सीहीं केसी करना है अपने हेंट्स के हमसे अपने हातों से अपने कैसे पेपर को applying Insp appropriation हैं वेसे अपने को स्मॉल a ili कर देना हैं एन आब के जो भी शेप में कट होता है वेसे कर देना है ओक रपनें को क्या रिक्वाइर्मेंट रहेगा एक और ग्लू एक और क्या रिक्वाइर्मेंट है ग्लू अब सेकेंड पॉइंट पर आते हैं अपन एप्लाएं ग्लू और पेस्ट पीसेज ओन दो स्लाइज ओफ ब्रेड टू लूक लाइफ टूटी फ्रूटी ओकी अपन ग्लू लगाएंगे के उपर और जो ब्रेड का शेफ दिया गया है उसके उपर स्टिक करेंगे तो अपने को केसा पता चलीगा कि जैसे कोई टूटी फ्रूटी लगती है ना अपने ब्रेड के उपर सबको पसंद है ना टूटी फ्रूटी जो कलरफुल होती है वह विसा दिखेगा लाइक टू टूटी फ्रूटी ओके सो लेट्स स्टार्ट फर्स निया रैड पेपर ओके स्टीक आपको बीच में चिपकाना है ना ब्रैड के आप इसकी हल्प ले सकते हैं कैसे स्टीक करना है इधर नेक्स्ट कलर अपनो ने लिया येलो तो स्टीक इन ब्रैड नेक्स्ट नेक्स्ट कलर इस ग्रीन स्टीक अन ब्रैड नेक्स्ट लेंगे अगें रेड मुझे भी रेड कलर की ट्यूटी फ्रूटी बहुत पसंद है नेक्स्ट पिंक और वे इंजोई पेपर्स बसते हैं उसको हटा के एक और जो है वो स्टिक कर दो ग्रीन कलर स्टिक किया की लग रहा है ना टूटी फूटी लगए ओज इसे ब्रेड के उपर है ना आर्यू लाइक टो इट ब्रैड यास् ब्रेक्फास्ट में ब्रेड खाते हैं आपन ओके सो कंप्लीट यूर हम वाक एंड प्रेक्टिस एट होम आपको यह वाली आर्ट भी करना है और नेक्स्ट आर्ट जो आपको फिनिश हो गई है वो सारी भी कंप्लीट करना है ओके ऐसा नहीं कि मेंडम ओल्लाइन पढ़ाती है तो आपका अपना वक्ट जब चाहे तब आप फिनिश कर सकते हो आपको जब आता है तब ही आपको दीज डे उसी दिन आपको यह कंप्लीट कर लिना है ओकी बैबै